नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Uksssc Cracker में। तो बहुत बड़ा बयान जो है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी द्वारा दिया गया है, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि ईमानदारी से परीक्षा पास करने वाले को मिलेगी नियुक्तियां। ठीक है, तो ये उनका जो है अब सरकार का किस तरीके से नज़रिया रहने वाला है उसको आप लोग समझ गए होंगे कि सरकार अब जो मतलब परीक्षा में नियुक्ति देने के पूरे पूरे मूड में लग रही है। तो मतलब जो वीडीओ vpdo की भर्ती है उसको निरस्त करने के अभी किसी भी फैसले में नहीं लग रही है। ठीक है, तो उनका जो कल का बयान है इसमें उनने कहा है कि ठीक है, उनसे प्रश्न पूछा गया था पर उनका क्या होगा जिन्होंने ईमानदारी से जो है परीक्षा पास की थी। तो उनका जो बयान दिया है कि मैं स्पष्ट कर दूं, ठीक है, जिन परीक्षाओं के नतीजे आ चुके हैं उन्हें रद्द नहीं किया गया है। एसटीएफ की जांच में इन परीक्षाओं में हो रहे जो दोषी हैं उनको छोड़कर बाकी सभी उम्मीदवारों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ठीक है, तो ऐसा कहना है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी द्वारा। ठीक है, तो ये आपका बयान जो दिया गया है ये आपका 10 तारीख का बयान है। ठीक है, तो ये जो कहना है इनका इस तरीके से सरकार का अब जो आगे का रवैया रहने वाला है कुछ इसी प्रकार का रहेगा। और 23 भर्तियां तो आपकी UKPSC द्वारा कराई जाएंगी, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा, और जो विधानसभा भर्तियां हैं उसकी अनियमितताओं में अभी जो है जांच चल रही है। ठीक है, तो ये तो अभी सरकार का स्टैंड रहेगा, लेकिन जो 2016 में भर्ती थी कुछ उसमें भी कुछ इसी तरह तरीके का प्रकरण हुआ था। ठीक है, तो उसकी एक बार हम बात कर लेते हैं कि 2016 में किस तरीके से रहा था और कैसे जो है वो भर्तियां निरस्त हुई थी। ठीक है, उसमें भी सरकार ने भर्ती निरस्त नहीं की थी, उसके बाद जो है कोर्ट जाना पड़ा, तो विलंब किस तरीके से रहा था उस पर हम एक बार चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं 2017 की ये कटिंग है जिसमें कि वीडियो की चयन सूची आयोग ने निरस्त की। ठीक है, तो उसमें भी कुछ इसी तरीके का प्रकरण रहा था। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने नए सिरे से भर्ती कराने की मांग की राय। 2016 में वीडियो vpdo की जो भर्ती हुई थी उस परीक्षा में जो है विवाद हो गया था। उसके बाद 2016 के बाद 2018, 2016 में हुई थी ये भर्ती और 2017 में इसको निरस्त किया गया था और 2018 में जाके जो है इसका रिजल्ट और एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, तो ये 2016 की होगी। 2016 में आप देख सकते हैं ग्राम पंचायत विकास अधिकारियों की नियुक्तियों को लेकर प्रदर्शन, तो 2016 में जो है प्रदर्शन भी हुए थे। में जो पोस्टें थी 196 पोस्टें थी। ठीक है, तो 196 पोस्टें थी और इस बार आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मात्रा में पोस्टें थी। तो इस, इसमें भी जो देख सकते हैं वीडियो की भर्ती रद्द। ठीक है, ये आपका 25 अक्टूबर, मतलब जो आपकी भर्ती रद्द हुई थी 25 अक्टूबर को जो है भर्तियों को आयोग ने रद्द कर दिया था। और किसके आदेश पर? कोर्ट के आदेश पर जो है ये भर्तियां रद्द कर दी थी। तो उस समय क्या प्रकरण रहा था, भर्ती प्रक्रिया की जांच में गड़बड़ियाँ जो है पाई गई थी और जो ओ एम आर सीट के साथ छेड़छाड़ हुई थी, काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है इसमें रहा था और काफ़ी कोचिंग सेंटर से जो है अभ्यर्थियों का चयन हो गया था। ठीक है, तो क्या मामला था आप देख सकते हैं। तो इस साल भी कुछ इसी तरीके का प्रकरण आपको दिखेगा जो 2016 में हुआ था। ठीक है, तो 2022 ये चल रहा है, तो देख लेते हैं कि 2016 में किस तरीके से हाईकोर्ट के आदेश पर दोबारा जो है भर्ती कराई गई थी। तो हाईकोर्ट के आदेश पर दोबारा से वीडीओ की भर्ती कराई जाएगी। करीब तेईस हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन कर परीक्षा में अनुपस्थिति रहने वाले पात्र नहीं, मतलब जो एग्ज़ाम नहीं दिया था, जिनने जो है एग्ज़ाम नहीं दिया था उनको पात्र नहीं बनाया जाएगा। 11 फरवरी को कई परीक्षा होने से, मतलब जो है सेंटर उपलब्ध न होने के कारण 25 फरवरी को वीडियो की पदों में जो है लिखित परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। तो ऐसा कहना था उस समय के जो संतोष बडोनी जी थे उनका। अभी फ़िलहाल उन पर जांच चलेगी, तो अभी विजिलेंस उन पर जांच करेगी। ये भी काफ़ी संदेह के घेरे में है, ठीक है, इनके कारण भी काफ़ी कुछ हुआ है। ठीक है, तो अब देखते हैं कि किस तरीके से जांच चलती है और क्या होता है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं क्या था मामला। 2015 में ये पोस्ट निकाली गई थी, 196 पद थे। 20 नवंबर को 2015 को आयोग ने आवेदन मांगे थे। इसमें कुल एक लाख दस हज़ार ने आवेदन किए थे। छः मार्च, छः मार्च को जो है इसकी लिखित परीक्षा आयोजित कराई गई थी। 29 मार्च को इसका परिणाम घोषित कर दिया था, लेकिन कुछ अभ्यर्थियों ने परीक्षा में गड़बड़ी होने की शिकायत की थी। इस बीच अभ्यर्थियों ने जो है हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। सरकार ने मामले की उच्च स्तरीय अपर मुख्य सचिव डॉक्टर रणवीर सिंह को सौंप दी थी। ठीक है, इसकी जो जांच हुई थी उसकी जांच सौंपने के बाद 14 जून 2017 को भर्ती प्रक्रिया निरस्त करने के आदेश दे दिए गए थे। इस मामले में हाईकोर्ट ने दोबारा से लिखित परीक्षा कराने के आदेश दिए हैं। अब चयन आयोग ने दो साल बाद दोबारा से लिखित परीक्षा आयोजित कराएगा। तो आप लोग समझ जाइए कि अभी जो सरकार का रवैया आप देख रहे होंगे कि वो भर्ती निरस्त करने के मूड में नहीं लग रही है, और उनका ऐसा कहना है कि जिसके रिजल्ट नहीं डिक्लेयर करें उनको तो हम निरस्त कर देंगे, लेकिन जिनके रिजल्ट निकाल दिए हैं तो उसमें हम नियुक्तियां दे देंगे। तो अब आगे देखना है कि किस तरीके से अब हाई कोर्ट के साथ चलना पड़ेगा या इसकी सीबीआई जांच तो होनी ही है। ठीक है, यूके ट्रिपल एस सी की सीबीआई जांच तो होनी ही है। जितने भी इसमें आपके वरिष्ठ जैसे कि अध्यक्ष जी हैं और जो सचिव जी हैं उनकी जांच होंगी, और ये भर्ती अब लग रहा है कि हाई कोर्ट के द्वारा ही निरस्त होगी। ठीक है, तो आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कोई भी अपडेट होगा सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अपनी तैयारी करते रहें क्योंकि तेईस भर्तियां जो है वो होंगी, वो यूके यूके पीसीएस द्वारा कराई जाएंगी। तो उनकी भी आप लोग ऐसा नहीं है कि उनकी तैयारी छोड़ दीजिए। उनका जो है आपको एग्ज़ाम कैलेंडर जहाँ तक लग रहा है कि दिसंबर तक और जनवरी तक आपके एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी से आप लोग तैयारी करते रहें तो एग्ज़ाम तो होना निश्चित है, भले ही थोड़ा सा विलंब लगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।